आज हम आपको एक ऐसी शख्सियत की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिन्हें सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। एक ऐसी दबंग लेडी की कहानी जो बनना चाहती थी हीरोइन, लेकिन बन गई आईपीएस अफसर। और आज इनके इस दबंग अंदाज से अपराधी खौफ खाते हैं। यूपीएससी परीक्षा पास करने के लिए विद्यार्थी को काफी मेहनत करनी पड़ती है। इस परीक्षा को सबसे कठिन परीक्षाओं में से एक माना जाता है, लेकिन मेहनत के बलबूते पर बड़ी से बड़ी मुश्किल भी हल हो जाती है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं आईपीएस अफसर शिमाला प्रसाद की कहानी, जो हीरोइन बनना चाहती थी लेकिन आईपीएस बनकर देश की सेवा कर रही हैं। बता दें, 8 अक्टूबर 1980 को मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में जन्मी सिमाला ने अपनी स्कूली पढ़ाई सेंट जोसेफ कोइड स्कूल से पूरी की। इसके बाद उन्होंने स्टूडेंट ऑफ एक्सीलेंस से बीकॉम किया और फिर भोपाल के बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी से सोशियोलॉजी में पीजी किया। इस दौरान सिमाला को गोल्ड मेडल भी मिला। सिमाला को बचपन से ही एक्टिंग और डांसिंग का बहुत शौक था। वह कॉलेज और स्कूल में होने वाले हर फंक्शन में सबसे आगे रहती थी और हर प्रतियोगिता में भाग लेती थी। इसी बीच शिमाला प्रसाद ने पीएससी की परीक्षा पास कर ली और उन्हें पहली पोस्टिंग डीएसपी के पद पर मिली। इसी पद पर रहते हुए शिमाला प्रसाद ने यूपीएससी एग्जाम की तैयारी जारी रखी। दिलचस्प बात यह है कि आईपीएस की तैयारी करने के लिए शिमाला प्रसाद ने किसी प्रकार की कोचिंग की मदद नहीं ली, बल्कि सेल्फ स्टडी करके ही उन्होंने इस परीक्षा को पास कर लिया। आईपीएस बनने के बाद शिमाला प्रसाद को मध्य प्रदेश के डिंडोरी में पहली पोस्टिंग मिली। फिलहाल शिमाला प्रसाद मध्य प्रदेश के बैतूल में एसपी के पद पर कार्यरत हैं और अपराधी उनके नाम से ही खौफ खाते हैं। इतना ही नहीं, बल्कि शिमाला प्रसाद वर्तमान में दबंग अफसर के तौर पर भी पहचानी जाती हैं। सिमाला ने कहा है कि कभी नहीं सोचा था कि सिविल सर्विस में जाना है, लेकिन घर के माहौल ने मेरे भीतर आईपीएस बनने की चाहत जगाई। मुझे लगा कि देश की सेवा करने के लिए सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म यही है, इससे अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं हो सकता। शिमाला प्रसाद आईपीएस बन गई थी, लेकिन उनके अंदर आज भी एक्टिंग का कीड़ा था। जब दिल्ली में चल रहे एक कार्यक्रम के दौरान शिमाला प्रसाद को डायरेक्टर जैगम इमाम ने देखा तो उन्हें फिल्म अलिफ में काम करने का मौका दिया। वहीं शिमाला प्रसाद ने अपने अंदर के एक्टर को मरने नहीं देना चाहती थी।
ऐसे में उन्होंने इस फ़िल्म की स्क्रिप्ट पढ़ने के बाद शिमाला प्रसाद की पहली फ़िल्म नवंबर 2016 में ऑस्ट्रेलिया में Indian International Film Festival of Queensland में बतौर वर्ल्ड प्रीमियर प्रदर्शित हुई और साल 2017 में फ़िल्म रिलीज़ हुई। इसके बाद उन्होंने साल 2019 में आई फ़िल्म नक्काश में पत्रकार का रोल निभाया था, जिसे काफ़ी पसंद भी किया गया। तो ये थी शिमाला प्रसाद की कहानी, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में हर सफलता हासिल की। उन्होंने अपने शौक को भी पूरा किया, यानी कि वो हीरोइन भी बनी और अपने सपने को भी पूरा किया। आईपीएस अफसर बनकर वो देश को अपनी सेवा भी दे रही हैं। और भी ऐसी ही कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।